दोस्तों हमारे पास जो है सवाल है class 10th के चैप्टर 3 का प्रश्नावली 3.4, यानी कि उसका एक नंबर सवाल है, निम्न समीकरण समीकरणों के युग्म को विलोपन विधि तथा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए, कौन सी विधि अधिक उपयुक्त है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को विलोपन विधि से हल करना सिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इस समीकरण को हम लोग विलोपन विधि से हल करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सॉल्यूशन लिखना है, x plus y is equal to five, ये फर्स्ट इक्वेशन है हमारा, इसे समीकरण इक्वेशन 1 मान लेंगे। उसके बाद जा कर के two x minus three y is equal to है फोर, इसे इक्वेशन 2 मान लेंगे, ठीक है। अब यहाँ लिखेंगे समीकरण 1 एवं 2 से, समीकरण 1 और 2 से, समीकरण 1 एवं समीकरण 1 एवं 2 से 2 को हल करने पर, 2 को हल करने पर, ठीक है। ये भाषा आप जो है सभी जगह लिखना है हमें, समीकरण 1 एवं 2 को हल करने पर विलोपन विधि जब भी बनाएंगे यही भाषा हमेशा लिखते जाना है। पहला वाला इक्वेशन है x plus y is equal to five और दूसरा वाला इक्वेशन है two x minus three y is equal to four, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, ये जो x वाला चर है यहाँ ऊपर नीचे और y वाला चर, इन दोनों की जो अचर है, ये संख्या जो है देखना है हमें कि दोनों में से किसी एक का सेम है या नहीं। नहीं है तो हमें करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ टू एक्स है तो यहाँ एक्स है केवल, यहाँ भी टू एक्स होना चाहिए था, यहाँ थ्री वाई है तो यहाँ भी थ्री वाई ही होना चाहिए था। प्लस माइनस रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन संख्या इसका से, सेम होना चाहिए था। नहीं है तो हम सेम करेंगे, सबसे पहले किसी का भी कर लेंगे। तो जैसे y का कर लेते हैं यहाँ पर। अब किसी का भी सेम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ जो संख्या है उसको गुना में यहाँ लिखिए और इसके पास जो संख्या है गुना में यहाँ लिखना है, ठीक है। यदि x का करना होता तो ये 2 यहाँ लिखते और इसका 1 यहाँ लिखते। Y का कर रहे इसलिए 3 को यहाँ लिख रहे हैं और 1 को यहाँ कोना कोनी लिखना है, ठीक है, क्रॉस। अब गुना जो है ये 3 से सबको कर देना है, क्या हो जाएगा three x plus three y is equal to fifteen, पंद्रह, इसको दो से दो एक्स, फिर तीन वाई से तो यहाँ माइनस थ्री वाई है, minus three y is equal to four, ठीक है। अब इसे क्या करेंगे हम घटाएंगे, माइनस करेंगे। तो देखिए इसका यहाँ पे अब जिसे हम बराबर किए वो कट जाना चाहिए, जैसे ये प्लस थ्री वाई है माइनस थ्री वाई, ये कट जाएगा। यदि यहाँ भी प्लस में रहता तो ये नहीं करता, तब हम क्या करते सब साइन को चेंज करते। यहाँ प्लस रहता तो माइनस लेते, यहाँ प्लस रहता तो माइनस लेते, यहाँ प्लस है तो माइनस, सबका साइन चेंज करते। ये कट रहा है तो अब किसी का साइन चेंज नहीं करेंगे, ठीक है, ये डायरेक्ट काट देंगे। तो क्या हो गया हमारे पास फाइव एक्स थ्री एक्स और टू एक्स को ऐड करके फाइव एक्स और यहाँ पर कितना हो गया उन्नीस। This implies x is equal to, ये पाँच गुना में है, मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा बट्टे में। X का मान कितना निकल गया उन्नीस बट्टा पाँच, ठीक है। अब हमें किसका मान निकालना है, y का मान निकालना है। तो दोनों में से कोई भी इक्वेशन ले लेंगे, समीकरण ए, एक वाला इक्वेशन आसान है, तो यहाँ लिखेंगे हम समीकरण एक से, क्या लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से हम लिखेंगे, समीकरण एक से, ठीक है। तो समीकरण एक में हमारा क्या है, x plus y is equal to five. अब हम यहाँ पर x का वैल्यू पुट करेंगे तो x हमारे पास कितना निकल गया है उन्नीस बट्टा पाँच plus y is equal to five. अब ये प्लस में है ये बट्टे वाला, तो इधर y को छोड़ करके इस सबको उठा के इधर लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस में, y is equal to, अब भिन्न का जोड़ होगा एल सी, भिन्न का घटा करेंगे तो पाँच और एक का एलसीएम पाँच होगा, एक से भाग लगाने पर पाँच, पाँच से गुना करेंगे तो पच्चीस, पच्चीस माइनस उन्नीस, पाँच एकम पाँच, एक से उन्नीस को गुना करेंगे उन्नीस होगा, तो y is equal to उन्नीस, पच्चीस, पच्चीस में से उन्नीस को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा पाँच, छः बटे पाँच। तो लास्ट में हमारा आंसर क्या निकल गया, अतः x is equal to nineteen बटे five and y is equal to six बटे फाइव। ये हो गया फाइनली आंसर। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सिर्फ मैथ सीखने के लिए धन्यवाद।